इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि module not found, ये जो प्रॉब्लम आ रही है vs code के अंदर, जब हम हमारे जावास्क्रिप्ट का कोड रन कर रहे हैं तो module not found का प्रॉब्लम आ रहा है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रहा है और आप इसको कैसे सॉल्व कर सकते हो? तो एक चीज़ मैं आपको दिखाना चाहता हूँ कि जैसे हम जी यू आई यानी इस बटन से यदि हम इसको रन करते हैं तो ये रन हो जा रहा है, ठीक है। लेकिन जैसे ही हम इसको टर्मिनल के अंदर रन करते हैं, आ, कैसे रन करते हैं, सबसे पहले हम लिखेंगे नोड और जो भी फाइल का नाम होता है हम उसको लिखते हैं। तो फाइल का नाम है हमारा यहाँ पर स्विच, स्विच और डॉट जेस, स्विच डॉट जेस, ठीक है। हम इसको रन करते हैं तो यहाँ पर देखिए module not found ये प्रॉब्लम आ रही है। तो ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और इसका हम सॉल्यूशन कैसे कर सकते हैं? तो ये फाइल्स के आ, की वजह से आता है, क्योंकि फ़ाइल जो है आप फ़ाइल के अंदर फ़ाइल रखते हो तो उसकी वजह से ये फाइंड आउट नहीं कर पाता है कि ये किसको डायरेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले आपके पास ये एक्सटेंशन होना चाहिए, ये नोड जेएस ये जो है, ठीक है, ये यहाँ पर आप देख पा रहे हो नोड डॉट जेएस ये जो एक्सटेंशन पैक है ये आपके पास होना चाहिए। ये होते हुए भी यदि आपके पास ये प्रॉब्लम आ रही है तो आप इसको फिक्स कर सकते हो। यहाँ पर फाइल के अंदर आप आ जाइए, इसको कट करते हैं, आप यहाँ पर फाइल के अंदर आइए और फाइल के अंदर ओपन फोल्डर, जहाँ भी आपका है फाइल, ये है हमारा बेसिक जावास्क्रिप्ट का, इसके अंदर है हमारा रफ। रफ इसलिए बनाया है ताकि हम जो भी टेस्ट वगैरह हमें करना होता है हम इसी के अंदर करते हैं। तो यहाँ पर हमने करा सेलेक्ट फोल्डर, तो यहाँ पर आ चुका है। अब हम इसको ओपन करेंगे तो हमारा जो था, अब हम इसको देखते हैं कहाँ पर है वो, यहाँ है स्विच, ये ऑलरेडी सेलेक्टेड है स्विच डॉट जे एस। तो अभी हम इसको ड्रॉप डाउन करते हैं थोड़ा सा, हम्म, तो ये है वो। अभी हम इसको यदि रन करते हैं आ, उसी प्रकार से सबसे पहले नोड और इसके बाद हम लिखते हैं फाइल का नाम, तो फाइल का नाम है स्विच और dot J S, switch dot J S. यदि हम इसको एंटर करते हैं तो देखिए अभी यहाँ पर ये सक्सेसफुली रन हो पा रहा है, ठीक है। तो ये था इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कि आप डायरेक्ट ही जिस फोल्डर के अंदर आपका जो भी फाइल है आप डायरेक्ट ही उस फोल्डर को सेलेक्ट कीजिए और उसी के अंदर आप रन कीजिए, तो ये सक्सेसफुली आपका रन हो जाएगा, ठीक है। So thanks for watching this video till now. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।